हेलो एवरीवन, मैं Naseem Ansari Sir आप सबों का स्वागत करता हूं। स्टूडेंट देख सकते हैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट न्यूज है किनके लिए, जो लोग बीएड करना चाहते हैं या फिर एमएड करना चाहते हैं या फिर बीपीएड यानी बैचलर ऑफ फिजिकल एजुकेशन या फिर मास्टर ऑफ फिजिकल एजुकेशन जो लोग करना चाहते हैं उनके लिए 2023-25 सेशन के लिए एक अहम न्यूज है। देख सकते हैं आप लोग क्या लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि राज्य में बीएड एमएड सहित, बीएड हो या फिर एमएड हो, इसी के साथ ही साथ बीपीएड, बीपीएड और एमपीएड है ना, बैचलर ऑफ फिजिकल एजुकेशन और मास्टर फिजिकल एजुकेशन के कोर्स में नामांकन प्रवेश परीक्षा में के माध्यम से लिया जाएगा। ठीक है, एंट्रेंस यानी एंट्रेंस एग्जाम होगा। बहुत से स्टूडेंट ने मुझे पूछा था कि सर बीएड के लिए तो एंट्रेंस होता है बट एमएड के लिए एंट्रेंस होता है या नहीं होता है, तो बता दीजिए। तो स्टूडेंट चलिए, ये जो हमारा डाउट था वो बिल्कुल क्लियर हो गया है कि चाहे बीएड करना हो या एमएड करना हो, अब आपको JCECEB और एक बहुत ही बड़ी अपडेट है यहाँ पर कि जो एंट्रेंस एग्जाम है इस बार रांची यूनिवर्सिटी के द्वारा लिया गया था, बट 2023-25 का जो सेशन होगा इसमें JCECEB के द्वारा एंट्रेंस एग्जाम लिया जाएगा। और ये बहुत ही खुशी की बात है क्योंकि JCECEB का जो भी सिस्टम है काफ़ी अच्छा और बहुत ही बेहतरीन है, उसमें आप लोग को किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। प्लस मैं ये भी देखता हूँ कि एडिट करने का ऑप्शन, जो मिस्टेक कुछ हो जाता है फॉर्म फिलअप में, उसमें मैंने देखा है कि JCECEB के द्वारा इससे पहले एडिट का ऑप्शन दिया गया था, बट रांची यूनिवर्सिटी ने इस बार नहीं दिया है, जिसके कारण काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है स्टूडेंट को। ठीक है, आगे आगे चलें, क्या लिखा हुआ है कि जो तो बीएड एमएड हो गया और बीपीएड और एमपीएड कोर्स में नामांकन प्रवेश परीक्षा के माध्यम से लिया जाएगा। प्रवेश परीक्षा लेने की जिम्मेदारी झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद JCECEB को दी गई है। ठीक है, चलिए, बहुत ही अच्छा लगा सुनकर, ये मैं चाह रहा था कि ऐसा हो। ठीक है, परीक्षा हर वर्ष 20 से 20 से 25 अप्रैल, यानी ये हर साल के लिए इस बार ऐसा मतलब मीटिंग किया गया है और ये डिस, ये डिसाइड किया है, डिसीजन लिया गया है कि एवरी ईयर, ठीक है, हर साल 20 से 25 अप्रैल, 20 से 25 अप्रैल, इस बार काफ़ी सेशन लेट हो गया था, 2022-24 का सेशन काफ़ी लेट हो गया है, तो इसी को देखते हुए इस तरह का डिसीजन लिए गए हैं कि 20 से 25 अप्रैल के बीच में है ना, जो परीक्षा जो है 20 से 25 अप्रैल के बीच में हर वर्ष ले ली जाएगी, है ना, जाएगी। कोरोना के कारण दो वर्ष से नामांकन प्रक्रिया ऑनलाइन काउंसलिंग के माध्यम से चल रही थी। ठीक है, ऑनलाइन काउंसलिंग के माध्यम से चल रही थी कोरोना के कारण और चल रही थी। राज्य सरकार, आगे देखें क्या क्या लिखा हुआ है कि राज्य सरकार ने पुनः पुनः राज्य सरकार ने पुनः फिर से पुरानी व्यवस्था लागू कर दी है। उच्च और उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग, उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग के प्रस्ताव को कैबिनेट में, देखिए कैबिनेट से ये पास भी हो गया, को प्रस्ताव को कैबिनेट, कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है, कैबिनेट ने इसे मंजूरी भी दे दी है। इधर राज्य के सभी अंगीभूत कॉलेजों, सरकारी निजी बीएड कॉलेजों में, बीएड कॉलेजों में क्या लिखा है कि सुप्रीम कोर्ट के, सुप्रीम कोर्ट के निर्देशानुसार नामांकन Schedule जारी किया गया है। हर वर्ष हर सत्र में अब 10 जनवरी, ठीक है, देखिए ये सब डेट याद रखिएगा आप लोग, 10 जनवरी तक संबंधित बीएड कॉलेजों में नामांकन के लिए, नामांकन के लिए विश्वविद्यालय से प्रस्ताव JCECEB को भेज देना होगा। और परिषद जो है 1 फरवरी तक नामांकन के लिए विज्ञापन जारी कर देगा। 1 फरवरी तक एडवर्टीजमेंट जो है इसका एक फ-, एक फरवरी तक, एक फरवरी तक आ जाएगा, है ना, 1 फरवरी तक एडवर्टीजमेंट निकाल दिया जाएगा बीएड और एमएड के लिए, ठीक है। 1 फरवरी तक नामांकन के लिए विज्ञापन जारी कर, कर देगा। और नामांकन फॉर्म, नामांकन, ए, नामांकन एडमिशन के लिए जो फॉर्म है उसकी बिक्री और जमा, है ना, बिक्री और जमा फॉर्म, ठीक है, फॉर्म का सेल और उसको जो सबमिट हम लोग करते हैं, तो जमा करने की अंतिम तिथि 10 फरवरी, 10 फरवरी से लेकर 10 मार्च, ठीक है, मतलब फरवरी से लेकर मार्च तक में आप लोग को फॉर्म इसका जमा कर देना पड़ेगा। और अप्रैल में 20 से 25 अप्रैल में इसका एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग को क्या पता चला कि, ठीक है, कि एवरी ईयर क्या होगा कि फरवरी में नोटिफिकेशन आ जाएगा और मार्च तक में फॉर्म फिलअप हो जाएगा और अप्रैल में एग्जाम हो जाएगा। हम लोग तो इसी तरह का चाह ही रहे थे, ठीक है, हम लोग इस तरह का चाह ही रहे थे। इसमें देखिए क्या लिखा हुआ है कि 1 फरवरी तक विज्ञापन होगी जारी। ये हर साल के लिए है कि बीएड एमएड के लिए 1 फरवरी तक विज्ञापन हर साल का जो, अ, न्यू ईयर जो होगा उसी में विज्ञापन फरवरी तक जारी कर दिया जाएगा और पुनः पुरानी, हाँ, पुरानी व्यवस्था लागू की जाएगी। इससे पहले जिस तरह का सिस्टम होता था कि काफ़ी टाइम से सारा चीज़ होता था, उसी तरह से होगा। इस बार काफ़ी लेट हुआ है, मुझे लग रहा है कि आज तक 2022-24 का जो सेशन है इसमें जितना लेट हुआ है, कभी भी इतना लेट ना ही कभी हुआ होगा और ना ही फ्यूचर में कभी होगा, ठीक है। इस बार बहुत ही ज़्यादा केयरलेस होकर सब कुछ हर एक काम को किया गया है, ठीक है। केवल लालच के कारण मुझे लग रहा है कि सब कुछ किया गया है, नहीं कुछ भी किसी के पास है उसके बावजूद चाह रहा है कि मेरे हाथ में सब कुछ आ जाए, मैं करूं और ज़्यादा से ज़्यादा कमाऊं, और पता नहीं क्या-क्या दिमाग में है। हम लोग तो, हम लोग को तो सब पता चल ही रहा है कि क्या माइंड में किसके क्या है, ठीक है। एक बार यहाँ देख लेते हैं कि इसमें क्या लिखा हुआ है कि 1 से 25 जून तक करानी होगी काउंसलिंग। हाँ, एग्जाम तो हो जाएगा अप्रैल में, बट अप्रैल में एग्जाम हो जाएगा, उसके बाद जून तक आपका काउंसलिंग करने के बाद मतलब जुलाई से सेशन शुरू हो जाएगा, ठीक है, जुलाई से सेशन शुरू हो जाएगा। विस्तार में इसे हम देख लेते हैं। लिखा हुआ है कि विश्वविद्यालय द्वारा काउंसलिंग 1 से 25 जून, 1 से 25 जून तक करनी होगी। इसके आधार पर नामांकन लेने की अंतिम तिथि 28 जून होगी, ठीक है। 28 जून तक, 28 जून क्यों रखा गया है? क्योंकि 1 जुलाई से लग रहा है कि सेशन स्टार्ट हो जाएगा, इसीलिए, ठीक है। तो 28 जून तक निर्धारित की गई है और हर कॉलेजों में कक्षा 1 जुलाई से, देखिए वही लिखा हुआ जो मैंने एज्यूम किया था, 1 जुलाई से शुरू कर देनी होगी। 1 जुलाई से सेशन शुरू हो जाएगा, क्लासेस शुरू हो जाएंगे और प्रवेश परीक्षा में 100 प्रश्न पूछे जाएंगे, 100 प्रश्न पूछे जाएंगे स्टूडेंट्स। तो 2023-25 का जिनका सेशन है, जो जिनका टारगेट है बीएड करने का और एमएड करने का, 23-25 का सेशन है, तो वो लोग जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को एक लाइक भी कर दें, एक दूसरे को शेयर भी कर दें, क्योंकि 2023-25 का जो सेशन में जो बीएड से रिलेटेड पल पल की खबर मैं आप लोग को दूंगा। यदि आप लोग को विश्वास नहीं है तो आपके जो सीनियर हैं 2022-24 वाले सेशन के, आप उनसे कंसल्ट करके मेरे बारे आप पूछ सकते हैं कि Naseem Ansari Sir हम लोग के लिए क्या करते हैं, ठीक है। तो 100 प्रश्न आप लोग को Entrance Exam में पूछा जाएगा, JCECEB के द्वारा जो एग्जाम लिया जाएगा। 100 प्रश्न में से 100 प्रश्न में से 40 जो प्रश्न होगा वो टीचिंग एप्टीट्यूड का होगा और इसी में 30 क्वेश्चन जो होगा वो रीजनिंग का होगा, रीजनिंग एबिलिटी का होगा, तर्क शक्ति का होगा। और इसके बाद, इसके बाद आपको भाषा का ज्ञान के लिए इंग्लिश सब्जेक्ट का आपको इंग्लिश नॉलेज के लिए आपको 15 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इसी सा-, इसी के साथ ही साथ आपको हिंदी लैंग्वेज का भी, हिंदी का आपको 15 क्वेश्चन, हिंदी से आपको 15 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कुल मिलाकर 100 क्वेश्चन हो गया, ठीक है, जो कि नेगेटिव मार्किंग होगा 0.25 का। इसीलिए काफ़ी ध्यान के साथ क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें एग्जाम जब होगा तो, और उसमें अच्छा से अच्छा नंबर लाएं, क्योंकि एक नम-, एक क्वेश्चन भी गलत होने के कारण आपका रैंक बहुत पीछे चला जाएगा। आप अपने सीनियर से पता कर सकते हैं, ठीक है। तो आगे का और जो भी खबर होगा, जो भी अपडेट होगा बीएड से रिलेटेड, उसको, उसको जानने के लिए चैनल पे आप बने रहें। मैं हर एक पल पल का खबर आप लोगों को दूंगा। मिलते हैं किसी दूसरे अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए thank you, good bye and take care, God bless you.